तो अगर सवाल ऐसा है कि पहला दिल्ली सुल्तान कौन था तो क्या बनेगा answer?
Qutubuddin Aibak.
Qutubuddin Aibak was first sultan. अगर बेटा अपने पास चार ऑप्शंस हैं, ध्यान देते हैं इधर, 1200 से लेके 1500, 1206 से लेके 1526, 1212 से लेके 1515, 12 से लेके 1555। क्वेश्चन ये है बेटा, which of the following is the accurate time for the Delhi Sultan, तो क्या बनेगा आंसर?
बारह सौ छः।
1206 से लेके 1526 the accurate time for the Delhi Sultan. अच्छा एक सवाल बेटा अगर ऐसा हम करते हैं, पिक करते हैं कि who laid the foundation of Qutub Minar, Qutub Minar की स्थापना की शुरुआत या कुतुब मीनार की शुरुआत किस सुल्तान ने करी, तो क्या बनेगा आंसर अपना? ऑप्शंस, तो मतलब एक ही क्वेश्चन से अपन एक ही तरीके से अपन तीन क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेंगे कि हमारे पास एक ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, दूसरे हैं इल्तुतमिश और तीसरे हैं फिरोज शाह। ठीक है, तो अब बेटा सवाल देखें, यहाँ पे हम तीन क्वेश्चन फ्रेम कर रहे हैं। ये तो बिल्कुल सही जवाब अगर आप कह रहे हो कि it was completed by Iltutmish, इसके निर्माण को पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने, लेकिन हमें यह पता है बेटा कि कुतुब मीनार जो है इसकी फाउंडेशन रखी थी किस, एग्जैक्टली कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी फाउंडेशन रखी, उसको कंप्लीट कराया इल्तुतमिश ने। एंड कुतुब मीनार जो है वो 5 स्टोरी बिल्डिंग है, मतलब 5 माले की बिल्डिंग है। जो 3 माले थे इसको बनाया था इल्तुतमिश ने, जो शुरुआत उसके चौथा जो पांचवा माला था it was by the Firoz Shah Tughlaq. चलें ठीक है, ये भी याद हो गया भाई। अच्छा तो भाई एक सवाल अगर ऐसा बनाए कि इंडिया के अंदर सबसे पहली जो मस्जिद थी वो किस सुल्तान ने बनवाई? हम्म, मस्जिद का नाम, हाँ कुतुब मीनार के पास तो है और उसका नाम है कुवत उल इस्लाम, मतलब कुवत उल इस्लाम। लेकिन एक पॉइंट याद रखेंगे बेटा, कुवत उल इस्लाम जो मस्जिद है इसको कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। तो दो पॉइंट याद रखेंगे एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें, so the father of mosque building in India, Bharat में मस्जिदों के निर्माण की शुरुआत ही कुतुबुद्दीन ऐबक ने करी थी। लेकिन अगर टूम बिल्डिंग आ जाए, मकबरों की शुरुआत जिसने करी बेटा, मकबरों की शुरुआत जिसने करी वो थे इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने मकबरों की शुरुआत करी। तो क्वेश्चन अगर आता है फादर ऑफ टूम बिल्डिंग तो इल्तुतमिश, अगर फादर ऑफ मॉस्क बिल्डिंग तो आ जाएँगे आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। अच्छा एक सवाल बेटा फिर अपन और फ्रेम करते हैं कि कौन से सुल्तान थे जो चौगान खेलते हुए घोड़े से गिर के मरे? बस सुल्तान वही है बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, गयासुद्दीन तुगलक, ऐसे ही हैं, बताएँ। कुतुबुद्दीन ऐबक, एग्जैक्टली कुतुबुद्दीन ऐबक। अच्छा बेटा मतलब क्वेश्चंस थ्रू मतलब कंप्लीट करते हैं, पहले एक दो और क्वेश्चन पूछ लेते हैं फिर अपनी कहानी को आगे बढ़ाएँगे।
अब एक और क्वेश्चन है बेटा कि which sultan started the iqta system? इक्तेदारी system की या इक्तेदारी व्यवस्था की शुरुआत किस सुल्तान ने करी? ऑप्शन सेम वही है अभी, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान और गयासुद्दीन बलबन। हम्म,
शायद
अब देखो बेटा इसी के थ्रू हम कुछ बातों को समझ लेते हैं ताकि चीजें हमारी थोड़ी सी रिकॉल हो जाएं। अब रिकॉल में पहली बात हमें याद रखनी बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक से जुड़ी हुई जितनी बातें हमको पता होनी चाहिए फॉर the examination perspective. तो पहली चीज तो हमें यह याद रखना है बेटा कि कुतुबुद्दीन ऐबक वो सुल्तान है जिनको लाख बख्श कहा गया,
ये
ठीक है, इनको लाख बख्श कहा गया। साथ ही साथ father of mosque building, Bharat में मस्जिदों के निर्माण की शुरुआत करवाई इन्होंने, ये भी ठीक है, ठीक है। चौगान खेलते हुए इन्हीं की डेथ हुई थी। चौगान मतलब यूएस पोलो नाम का एक गेम होता है, ये मतलब हॉर्स हॉकी होती है, उसको खेलते हुए इनकी मौत हुई। और ये शुरुआत में इन्होंने अपनी सुल्तान, जब सल्तनत की शुरुआत करी तो उन्होंने अपनी राजधानी लाहौर में रखी थी। लाहौर से राजधानी को दिल्ली शिफ्ट करने वाले राजा जो थे या सुल्तान थे वो थे इल्तुतमिश, और इल्तुतमिश ने ही बेटा इक्तेदारी की शुरुआत करी। साथ ही साथ तुर्कान ए चहलगनी, इसका मतलब क्या है, ग्रुप ऑफ फोर्टीज, चालीस लोगों का एक सब ग्रुप बनाया जिसके अंदर बड़े-बड़े टर्किश नोबल हुआ करते थे जो सुल्तान को कैसे साम्राज्य चलाना है उसके बारे में डिस्कस किया करते थे। फिर उसके बाद रजिया सुल्तान के बारे में ज्यादा फैक्ट की बात नहीं है, बस इतना पता है कि पहली महिला सुल्तान थी पूरे साउथ एशिया में या फिर पूरे भारत की। गयासुद्दीन बलबन ताकतवर राजा हैं, इन्होंने सजदा, सजदा और पैबोज, हाँ बेटा, क्या बेटा, नहीं नहीं बेटा, ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, बस हम इसको रिकॉल मार रहे हैं। क्या कर रहे हैं इसको रिकॉल कर रहे हैं, तो टेंशन नहीं लेंगे। बस हमें एक, बस एक फैक्ट है जिसको देख रहे हैं हम लोग कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने सारी बातें करी हैं। गयासुद्दीन बल में सजदा एंड पैबोज की शुरुआत करी और एक फेस्टिवल था नवरोज, उसको भी शुरुआत करी उन्होंने। खैर इन सब बातों पर इतना फोकस मतलब ना रखें क्योंकि हमने इसको पढ़ चुके हैं, तो टेंशन वाली बात नहीं आनी चाहिए कुछ इसमें। आज एक फ्रेश और एक बेहतरीन टॉपिक की शुरुआत करेंगे बेटा अपन। तो हमें यह पता है कि दिल्ली सुल्तान्स की स्टडी कर रहे हैं और हमको इतना पता है कि दिल्ली सुल्तान्स के अंदर हमने बहुत सारे परिवारों को पढ़ना है। तो पहला परिवार था वो था स्लेव डायनेस्टी, इसको हमने गुलाम वंश कहा। उसके बाद जो दूसरा पावरफुल फैमिली डेवलप हुई बेटा that is Khilji dynasty. तो आज की जो हमारी क्लास का एजेंडा है उसके अंदर हमें खिलजी डायनेस्टी के बारे में, खिलजी वंश के बारे में हर एक उस बात को पता कर लेना जो हमारे एग्जाम के अंदर आ सकता है या आने की मोस्ट पॉसिबिलिटीज हैं जिसके बारे में, that is Khilji dynasty. तो भाई अगर हम खिलजी डायनेस्टी के बारे में बात करें, ज्यादा डिले ना करते हुए बेटा डिस्कस करना शुरू करते हैं।
अब यहाँ से भाई क्लास के अंदर एक्टिव हो जाएँ आप लोग कि खिलजी दूसरे डायनेस्टी है सुल्तानों की जिन्होंने भारत में रूल किया और पहले जो सुल्तान थे उनको हमने स्लेव बोला, मतलब गुलाम वंश। इसके साथ साथ उनको ममलूक भी कहा गया क्योंकि वो ममलूक सुल्तान थे और इसी को कभी-कभी हम इल्बारी डायनेस्टी कहते हैं। तो इसका मतलब दिल्ली सुल्तानों में जो पहली डायनेस्टी थी वो स्लेव गुलाम वंश है, लेकिन उनको अन्य दो नामों से जाना गया, एक ममलूक डायनेस्टी और एक इल्बारी डायनेस्टी। और उस जो पहला परिवार था उसकी शुरुआत करी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। आखिरी जो राजा थे बड़े ताकतवर वो थे गयासुद्दीन तुगलक। उनकी मृत्यु के बाद बेटा 1290 से लेके 1230 तक, 1290 से लेके 1230 तक दिल्ली पे एक और सुल्तान का परिवार बैठा जिसका नाम था खिलजी डायनेस्टी, उसको कहते हैं खिलजी वंश। अब खिलजी डायनेस्टी के अंदर बेटा दो बहुत रा-, दो इंपॉर्टेंट राजाओं के नाम हम पता होने चाहिए जो हम पढ़ेंगे। एक तो खुद है जलालुद्दीन खिलजी, एक है जलालुद्दीन खिलजी। इसका मतलब यह है कि Jalaluddin Khilji is the person who founded the Khilji dynasty. Jalaluddin Khilji वो सुल्तान है जिन्होंने खिलजी वंश की स्थापना करी 1290 में। लेकिन बेटा अगर इनका टाइम पीरियड देखो तो 1290 से लेके 1206 तक ही राज किया इन्होंने, मतलब सिर्फ 6 ईयर का रूल किया इन्होंने। अब सर 6 साल के बाद इनको क्यों गद्दी से हटा दिया गया? तो बात समझें कि जो जलालुद्दीन खिलजी थे ये एक ऐसी नीति को अपनाते थे बेटा, क्योंकि जलालुद्दीन खिलजी ये मानते थे कि जिस क्षेत्र पे हम दिल्ली पे राज करना चाहते हैं यहाँ की अधिकांश जनसंख्या जो है वो हमारी नॉन इस्लामिक बिलीवर है, तो हमें जो दूसरे धर्म के लोग हैं इनके प्रति उदारवादी नीति को रखना पड़ेगा, हमें टॉलरेट रहना पड़ेगा इनके तरफ। अब जो ये इनकी टॉलरेंस की नीति थी, जनरली इनसे पहले जो भी सुल्तान थे वो क्रूर हुआ करते थे किसी दूसरे धर्म के लिए, लेकिन जलालुद्दीन खिलजी ने क्या किया बेटा, ये सोचते थे कि एक काम करते हैं कि जितने भी दूसरे धर्म के लोग हैं इनके प्रति हमें उदारवाद रहना है, प्यार से रहना है। थोड़ी इनकी पॉलिसी लिबरेट हुई, जैसे इनकी पॉलिसी थोड़ी सी सरल होने लग गई किसकी तरफ, नॉन मुस्लिम इस्लाम की तरफ, वैसे ही खिलजी के अंदर बगावत शुरू हो गई, खिलजियों के अंदर बगावत शुरू हो गई। और इन्हीं में से एक व्यक्ति बहुत ताकतवर हुए जिसको हम बाद में नाम पढ़ेंगे, अभी थोड़ी देर पढ़ेंगे इसके बारे में, यह है अलाउद्दीन खिलजी। तो खिलजी डायनेस्टी में सिर्फ दो ताकतवर राजा हुए, एक तो जलालुद्दीन खिलजी सुल्तान बने, ये फाउंडर हैं, फाउंड करके 6 साल में गद्दी से हटा दिए जाएँगे, मार दिए जाएँगे, और इनको मृत्यु का जो कारण है वो अलाउद्दीन खिलजी ही है। अलाउद्दीन खिलजी ही इनकी हत्या कर देंगे और इनकी हत्या करने के बाद खुद को दिल्ली का सुल्तान घोषित कर देंगे अलाउद्दीन खिलजी। अब अगर हम अलाउद्दीन खिलजी के बारे में थोड़ी सी बात समझें तो अलाउद्दीन खिलजी ने 1296 में गद्दी संभाली और 1316 तक गद्दी बैठे। तो इनका भी जो राज है देखेंगे बेटा 10 से करीबन 20 साल तक का इनका एम्पायर चलेगा। एक तो बारह सौ छियानवे में बैठेंगे गद्दी पे, तो एक हजार मतलब 1306 और 1306 से लेकर 1316, 20 साल का राज रहता है बेटा इनका। और भी प्रॉपर अगर मैं कहूँ आपसे बेटा तो 20 साल के रूलिंग के अंदर ये 1315 तक ही गद्दी पे रहते हैं एज अ सुल्तान। 15 से लेके 20 तक का जो टाइम है, लास्ट के जो पाँच साल हैं उसके अंदर 1320 तक चलेगा डायनेस्टी। लास्ट के पाँच साल में इनके बाद के जो कमजोर राजा हैं, सुल्तान है, वो गद्दी बैठेंगे। But the most powerful king from the Khilji dynasty is Alauddin Khilji. सबसे ताकतवर जो सुल्तान है वो है अलाउद्दीन खिलजी। अब सबसे ताकतवर सुल्तान कहने के बेटा दो से तीन वजहें हैं। अगर हम उस पर डिस्कस करें कि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, तो अगर इस पूरे मैप को हम देखें ध्यान से, तो अब तक जो भी सुल्तान थे बेटा, उन्होंने अधिकांश बस इतने हिस्से पे कब्जा किया था, जिसको मैं रेड लाइन से अंडरलाइन कर रहा हूँ, मतलब इतने ही नक्शे पे सुल्तान बैठे हुए थे। जो इससे पहले परिवार था वो सिर्फ इतने ही समाज, इतने ही एरिया पे रूल कर पा रहा था। लेकिन जैसे ही अलाउद्दीन खिलजी गद्दी बैठे बेटा, अलाउद्दीन खिलजी ने मिलिट्री एक्सपेंशन करना शुरू किया। अलाउद्दीन ने कई सारे बड़े एक्सपेंशन किए, कई सारी सेनाओं को हराया, और हराने के बाद विद इन ट्वेंटी ईयर्स, मतलब अपने 20 साल के साम्राज्य के अंदर अगर आप देखेंगे तो इन्होंने पूरे जो उस समय का भारत है उसको पूरी तरीके से अपने अंडर में कंट्रोल कर लिया। तो यहाँ दिल्ली है और यहाँ से लेके बेटा मदुरई केरला में है, तो दिल्ली से केरला तक का इनका डायरेक्ट रूल स्थापित हो गया विद इन फिफ्टीन ईयर्स और ट्वेंटी ईयर्स ऑफ रूल। और 20 साल के राज के अंदर उन्होंने इतना बड़ा काम कर दिया, इसलिए as a sultan he was the most powerful sultan of the whole Delhi dynasty. बेटा यहाँ तक बात क्लियर हुई?
Yes.
ठीक, अब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ताकतवर है क्योंकि इनके अगर हम मिलिट्री कैंपेन की बात करें और एग्जाम का सवाल यहाँ बनेगा, तो अलाउद्दीन खिलजी बेटा खुद एक मिनिस्टर ऑफ वॉर हुआ करते थे जब जलालुद्दीन के अंडर काम किया करते थे। तो इन्होंने अपने कई सारे मिलिट्री कैंपेन संभाले जब ये खुद सुल्तान बने। तो पहला इनका मिलिट्री कैंपेन था बेटा गुजरात में। तो एग्जामिनर क्या पूछेगा हमसे बेटा कि in which year Alauddin Khilji invaded in Gujarat. 1299 आपका आंसर बन गया। और उस समय गुजरात के जो राजा थे वो कौन थे? रायकरण। अब अगर देखें तो गुजरात पे 1299 में और राजा है रायकरण, और उसके बाद इनके जो टू इंपॉर्टेंट जर्नल हैं, एक उल्ला खान और एक नुसरत खान। तो दो नाम है, एक उल्ला खान और एक है नुसरत खान। ये दो पावरफुल इनके कमांडर हैं जो अलाउद्दीन की तरफ से गुजरात में इन्वेड कर रहे हैं, और उस समय जो गुजरात के राजा हैं that is Raikaran. और इस युद्ध के अंदर अलाउद्दीन की जीत हुई, और इसी युद्ध के बाद भाई Gujarat fell into the control of Alauddin Khilji. तो गुजरात डायरेक्टली अलाउद्दीन खिलजी के पास आ गया। फिर उसके बाद बेटा दूसरा बड़ा आक्रमण किया 1301 में इन्होंने, कहाँ पे बेटा? रणथंभौर। अगर इसको समझें तो भाई नक्शे पे अगर देखने की बात करें बेटा तो ध्यान दें इधर कि अगर हम बात करें गुजरात वाले जो क्षेत्र है तो गुजरात वाला क्षेत्र कुछ इस जगह पे है और रणथंभौर बेटा कुछ इस जगह पे है। तो इसका मतलब अलाउद्दीन ने अपना पहला इन्वेजन किया बेटा गुजरात के क्षेत्रों में, रायकरण को हराने के बाद फिर ये पहुँचे रणथंभौर, इन्होंने रणथंभौर की जीत करी। जब इन दो क्षेत्रों को जीता फिर उसके बाद इनका अगला जो अगला जो निशाना बना बेटा That is Chittor. अब चित्तौड़ की कहानी एक पिक्चर आई थी कुछ साल पहले, पद्मावत, तो चित्तौड़ की कहानी बहुत इंपॉर्टेंट थी वहाँ पे। तो 1303 में अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया बेटा। वहाँ की रानी थी पद्मिनी और वहाँ के जो राजा थे राजा रतन सिंह गहलोत या गुहिला राजा रावल रतन सिंह। अब इसमें क्या हुआ बेटा, अब कहानी अगर आपको पता है तो पद्मिनी के को लेके चित्तौड़ पे आक्रमण किया अलाउद्दीन खिलजी ने कब? 1303 के अंदर। और चित्तौड़ भी क्या हुआ भाई, किसके अंडर आ गया? अलाउद्दीन खिलजी के अंदर। अब बात समझे बेटा कि जो तीन युद्ध हैं, गुजरात का, रणथंभौर का और चित्तौड़ का, इन तीनों युद्ध के अंदर अलाउद्दीन खुद युद्ध के अंदर पार्टिसिपेटेड हैं। मतलब एज अ सुल्तान वो खुद इन तीनों युद्ध के अंदर लड़ रहे हैं। लेकिन बेटा देवागिरी, ठीक है, वरांगल और होयसल, अगर इसको देखें तो इस कॉन्टेक्ट को समझें बेटा, तो चित्तौड़ भी बेटा यही है। तो मतलब इन तीन जगहों पे अलाउद्दीन खिलजी खुद अपनी सेना के साथ आगे गए हैं। लेकिन बेटा ये दौलताबाद, जिसको हम, ये दौलताबाद है बेटा, इसी को देवागिरी कहते हैं। ये रहा आपका वरांगल, ये रहा आपका मदुरई। तो इन क्षेत्रों पे जब अलाउद्दीन की सेना पहुँची बेटा, तो इन क्षेत्रों के अंदर अलाउद्दीन खुद युद्ध के अंदर नहीं है, बल्कि उनके कमांडर ही बस युद्ध लड़ने के लिए आगे जा रहे हैं। अब इसकी दो वजह है बेटा। अलाउद्दीन के समय, अब हमें यह पता है कि जितने भी सुल्तान आए हैं भारत के अंदर, ये इसी वाले गेट से भारत के अंदर एंट्री लेके आए हैं। और एज अ सुल्तान अलाउद्दीन को इस बात का पूरा आभास था कि अगर वो दिल्ली से कुछ दिनों के लिए दूर जाएँगे, क्योंकि दिल्ली से दौलताबाद बेटा करीबन 1500 किलोमीटर की दूरी, और उस समय 1500 किलोमीटर ट्रेवल करना मतलब वही नेचुरल पहाड़ों से, जंगलों के बीच से निकल के जाना है, तो दिल्ली से दौलताबाद बहुत दूर है। और अगर दिल्ली का सुल्तान खुद दौलताबाद के अंदर, तो दिल्ली को संभालेगा कौन? तो इसलिए इन तीन युद्धों को जीतने के बाद चित्तौड़, गुजरात और रणथंभौर के युद्ध को जीतने के बाद अलाउद्दीन ने अपने आप को दोबारा दिल्ली पे स्थापित कर लिया। और बाकी जितने भी इनके मिलिट्री कैंपेन थे बेटा, सैनिक इनके जो एक्सपेंशन थे, वो सारे सैनिक बढ़ाव उनके जो कमांडर्स थे मलिक कफूर जैसे, उन्होंने इसको फैलाया। क्योंकि अब यहाँ से किसके अटैक का डर था बेटा? तो हमने पढ़ा है कि भाई जब सुल्तान भारत में आए तो इस क्षेत्रों में एक नया ताकतवर पा-, पावर बनी बेटा, that is Mongol. तो इतिहास की किताबों में लिखा है बेटा कि अलाउद्दीन ने छह बार मंगोलों के आक्रमण से अपने आप को बचाया और छह बार मतलब भिड़ंत हुई मंगोलों से, जिसमें तीन का जिक्र है और तीन तो फेडेड हैं। तो तीन बार जब अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोलों से युद्ध लड़ा तो अलाउद्दीन खिलजी को पता था कि दिल्ली पे अगर सबसे बड़ा खतरा है तो ये आसपास के राजाओं से नहीं था, क्योंकि इनको तो मैं हरा चुका हूँ, लेकिन जो बड़ा खतरा है वो पड़ेगा मुझे मंगोलों के आक्रमण से। तो एज अ सुल्तान मैं बहुत दिनों तक दूर नहीं रह सकता। और दिल्ली को सुरक्षित करने के लिए बेटा फिर अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, जो ये वाला क्षेत्र है बेटा, इस वाले क्षेत्र को यहाँ को इन्होंने किले बंद कर दिया। मतलब अगर भारत में कोई एंट्री लेगा तो पहली गेट ये मिलेगा। और इस किले का जो किलेदार बनाया बेटा, उस किलेदार का नाम रखा गाजी मलिक। ध्यान दें, इस किलेदार का नाम रखा उन्होंने गाजी मलिक।
तो गाजी मलिक क्या कर रहे हैं बेटा, आ, इस किले की रक्षा कर रहे हैं ताकि कोई भी बंदा बाहर से आक्रमण ना करे और खासकर मंगोल आक्रमण ना करे। और यहाँ से एक आप अपने आप को प्रोटेक्ट किया। दिल्ली में अपने आप को बचाए रखने के लिए बेटा इन्होंने एक और किले का निर्माण करवाया, that is Siri fort. अगर आप दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में रहते हैं तो साउथ दिल्ली में जाएँगे तो आपको मिलेगा सीरी का किला, सीरी फोर्ट। एक और इन्होंने किला बनवाया जिसका नाम रखा सीरी फोर्ट, ताकि ये बाहरी से आते हुए आक्रमण को डिफेंड कर सके। तो पहला गेट हो गया बेटा ये वाला, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में। दूसरा जो किला बनाया सीरी फोर्ट। तो सीरी फोर्ट का नेतृत्व खुद कर रहे हैं, और लेकिन जो उधर वाला फोर्ट है जो आपका अफगानिस्तान के क्षेत्रों की तरफ है, उसके किलेदार बनाया गाजी मलिक को। सो, अब ये सब करने के बावजूद ये सब क्यों कर रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि उनको पता है भाई अपने आप को एक्सपेंड करना है। तो ये तीन लड़ाई में चित्तौड़ में, रणथंभौर में और गुजरात में खुद थे। बाकी जो अन्य लड़ाइयाँ हुई बेटे इनकी, चाहे वो वरांगल की लड़ाई हो, चाहे होसल की लड़ाई हो और चाहे आपकी देवगिरी की लड़ाई हो, तो इसके अंदर आप देखेंगे तो डायरेक्टली अलाउद्दीन खिलजी इनकलकेट नहीं है। तो इसके अंदर बेटा वही हमारे एग्जाम के लिए जो पॉइंटर बनते हैं वो भी हमें याद रखना है कि 1307 में मलिक कफूर ने अटैक किया बेटा देवगिरी पे, और उसके बाद 1309 में फिर अटैक किया भाई इन्होंने प्रताप रुद्रदेव वरांगल पे, फिर उसके बाद 1310 तक इन्होंने होयसल पे कब्जा कर लिया। तो आप इस बात को समझें कि इनकी लड़ाई की कहानी शुरू हुई 1299 में, 1299 में सिलसिला शुरू हुआ रंथ गुजरात से, और बेटा 1310 तक आते आते पूरा इंडिया इनके कंट्रोल में आ गया। और सबसे बड़ी वजह, इतना बड़ा एक्सपेंशन करने के लिए अलाउद्दीन मानते थे कि भाई अगर मुझे इतना बड़ा एक्सपेंशन करना है तो मुझे एक चीज चाहिए अपने पास, वो होगी मेरी मिलिट्री। और मिलिट्री को बहुत पावरफुल बनाने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने एक पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया, किया बेटा, जिसको हम अलाउद्दीन की मिलिट्री रिफॉर्म्स भी कहते हैं। उनको हम अलाउद्दीन की मिलिट्री रिफॉर्म्स भी कहते हैं। यहां तक की बातें क्लियर बेटे, पहले बताएँ हाँ या ना? ठीक, अब अगर हम बात करें, हाँ बेटा, यहां कौन कौन लड़ाई लड़ रहा है बेटा? मलिक कफूर है, मलिक कफूर। ये सारी लड़ाई जो साउथ इंडिया की थी इसमें मलिक कफूर है, और एक नुसरत खान है वो भी मिलेंगे आपको, सरफराज खान भी है, लेकिन जो मेन कमांडर है वो आपके मलिक कफूर है। इनको हजार दिनारी भी कह रहे हैं हम, क्योंकि हजार दिनार दे के ही इनको मिले थे ये मलिक कफूर। ठीक है, तो ये बेसिकली जो मलिक कफूर है यही लीड कर रहे हैं, और अलाउद्दीन के बहुत करीब जो है, पहले उला खान और नुसरत खान ये दोनों थे बेटा, लेकिन उला खान की और नुसरत खान की मृत्यु हो जाती है, तो उसके बाद सारी कमांडिंग को लीड करते हैं साउथ इंडिया में ये मलिक कफूर। तो बेटा जब ये मदुरई जीतते हैं, और मदुरई की बात करें तो मदुरई प्योर साउथ इंडिया का सबसे लास्ट पॉइंट है मदुरई। तब जब ये मदुरई को जीतेंगे, मदुरई को जीतने के बाद मलिक कफूर क्या देखते हैं बेटा कि अब तो आगे सागर है, क्योंकि जैसे आप देखें मदुरई पहुंचे, रामेश्वरम के पास पहुंचे, आगे आपको ओशन दिखेगा। तो जैसे मलिक कफूर ने मदुरई को जीता, वैसे ही मलिक कफूर ने दिल्ली वापस आए। एक कहानी बस सोचो, दिल्ली वापस आए होंगे, दिल्ली वापस आए, उन्होंने बोला कि मालिक हम वहां तक आपका एम्पायर स्प्रेड करके आ, आ चुके हैं जहां से सागर की शुरुआत है।
तो एक समय ये ख्वाब देखा था सिकंदर महान ने, अलेक्जेंडर ने, कि मैं हिंदुस्तान को जीत के हिंद महासागर से होते हुए, अरब सागर से होते हुए इजिप्ट जाते हुए दोबारा ग्रीस पहुँच जाऊँगा और इस हिसाब से मैं पूरे विश्व का राजा बन जाऊँगा। तो जब मलिक कफूर ने मदुराई को जीता और वहाँ पे एक मस्जिद का निर्माण करवाया साउथ इंडिया में, तो दक्षिण भारत की पहली मस्जिद भी बनी। उसके बाद इन्होंने कहा कि सर आप क्या है, उन्होंने एक उनको टाइटल दिया। उस टाइटल के लिए हम कहते हैं भाई कि आप हैं सिकंदर आजम, आप सिकंदर आजम हैं। उनको सिकंदर आजम कहने की सबसे बड़ी वजह यही थी कि जब मलिक कफूर ने साउथ इंडिया जीत लिया और सामने सागर था, तो जो ख्वाब अलेक्जेंडर ने देखा था कई वर्ष पहले, आ, इंडिया के आखिरी छोर तक अपने साम्राज्य को स्थापित करवा दिया अलाउद्दीन खिलजी ने। तो जब उन्होंने वापस आए तो उन्होंने बोला सिकंदर आजम है आप। तो एक क्वेश्चन अगर ऐसे बन गया कि which of the following sultan took the title of Sikandar Azam, तो सिंपल अपना आंसर बन जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। खैर अब इतनी बातें देख ली हमने, तो हमें पढ़ना था कि भाई ये ऐसा इतना बड़ा एक्सपेंशन करने के लिए इनकी सेना तैयार क्यों हुई। तो मिलिट्री रिफॉर्म्स की बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी की पावरफुल मिलिट्री रिफॉर्म से पहली चीज देखें भाई कि इन्होंने एक नई व्यवस्था की शुरुआत करी बेटा। उस व्यवस्था का नाम था चेहरा और दाग व्यवस्था। It is called as चेहरा एंड दाग सिस्टम। इसके फॉन्ट को चेंज कर देंगे, चेहरा एंड दाग सिस्टम। तो चेहरा एंड दाग सिस्टम को हम अगर डिस्कस करें तो बेटा जैसे अगर आज की मॉडर्न आर्मी की बात करें तो मॉडर्न आर्मी के अंदर हर एक जो सोल्जर है उसके पास उसका खुद का आइडेंटिटी कार्ड है और वो जिस राइफल का यूज कर रहा है उसका भी उसके पास लाइसेंस है। सिमिलरली चेहरा जो होता था ये एक तरीके से सोल्जर्स की आइडेंटिटी कार्ड होता था और दाग मतलब ब्रांडिंग ऑफ द हॉर्सेस, जो घोड़े होते थे उनको भी हम ब्रांड करते थे कि भाई ये इस नंबर का घोड़ा है। तो अपने सेना को बहुत अच्छा और पावरफुल बनाने के लिए उन्होंने एक पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया, that is called चेहरा एंड दाग सिस्टम, ताकि हर एक सोल्जर और हर एक जो घोड़ा है उसकी आइडेंटिटी सुल्तान के पास as it is as a information पड़ी हो। इसके साथ साथ अलाउद्दीन खिलजी पहले सुल्तान बने बेटा जिन्होंने क्या रखी अपने पास, लार्ज परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी। इसका मतलब इनके पास खुद की एक स्थायी सेना थी। इससे पहले जो सुल्तान होते थे वो जनरली क्या कहते थे कि भाई हमें आक्रमण करना है, हमारी सेना का हिस्सा बनो, जो भी वहाँ पहुँचेंगे लूटेंगे, आधा हिस्सा आपका आधा हिस्सा हमारा हो जाएगा, आपको लूट के पैसा मिलेगा। बट अलाउद्दीन खिलजी अपने विजन्स को कंप्लीट करना चाहते थे, that's why he establish a large standing army. एक स्थायी सेना रखी और उस स्थायी सेना को बेटा इन्होंने कैश देना शुरू किया एज अ सैलरी। इससे पहले सुल्तान सेनाओं को पैसे नहीं देते थे, but Alauddin Khilji was the first sultan to have a permanent standing army. और देखें, he paid for the with, he paid them with the cash from the royal treasury. मतलब जो शाही खजाना होगा उस शाही खजाना से अलाउद्दीन खिलजी अपनी सेना को सैलरी देंगे और अपनी सेना को स्ट्रांग बनाने के लिए चेहरा और दाग सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया। अब एग्जाम पॉइंट क्या बनाएगा, who was the first sultan to have a stand, large standing army, permanent standing army, स्थायी सेना किसके पास आई, अलाउद्दीन खिलजी। उसको किस फॉर्म में पैसे मिलते थे बेटा, सैलरी नगद मिलता था। और उसके बाद चेहरा एंड दाग system was introduced by Alauddin Khilji. बेटा ये तीन व्यवस्थाएँ याद हो गई।
चलिए बहुत बढ़िया। अब बेटा सेना की जो सैलरी होती थी कंपेरेटिवली कम होते हुआ करती थी, तो अब सेना कम सैलरी पे काम करेगी, that is not sure कि अच्छे से काम करेगी, जरूरी नहीं है। सो अलाउद्दीन खिलजी ने सेना के साथ साथ दूसरा बड़ा बेटा बदलाव लिया मार्केट्स के अंदर। अलाउद्दीन खिलजी ने मार्केट्स को रिफॉर्म कर दिया। अब जनरली अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया बेटा, तीन तरह के अलग अलग मार्केटों का निर्माण किया। मतलब जनरली हम चार कैटेगरी करते हैं, चौथी कैटेगरी में हम अदर चीज रखते हैं, मिसलेनियस, जो इन तीनों बाजारों में नहीं मिला करेंगी। जैसे बेटा उन्होंने एक बना दी अनाज की मंडी, ग्रेन मार्केट। किसी व्यक्ति को अगर अनाज चाहिए तो वो अनाज मंडी में जाएगा बेटा। फिर उसके बाद बेटा उन्होंने दूसरी मंडी बनाई अपनी सराय अदल। इसका मतलब क्या है कि इसको इस आसान भाषा में अगर समझ लें यहाँ पे, तो एक मार्केट होगी जिसमें सामान मिलेगा, एक मार्केट जिसमें क्लोथ मिलेंगे, कपड़े मिलेंगे, और एक मार्केट जिसमें आपको स्लेब मिलेंगे, और एक होगी अदर जो इन तीनों चीजों में नहीं मिलेगी, यहां मिलेगी। सो ग्रेन हो, चाहे क्लोथ हो, चाहे आपका गुलाम हो या फिर मीट हो या अन्य बाजार हो, हर बाजार के अंदर जो इनकी सेना होती थी, इन सेना को कर से अलग, कर से छूट मिलती थी। अगर कोई कमोडिटी दस रुपए की है, कर लगने के बाद वो चीज बीस रुपए की हो जा रही है, तो सेना को केवल दस रुपए मिलेगी, उन पे करों की छूट थी। इसका मतलब जो कैंट सिस्टम था, कैंटोनमेंट सिस्टम, छावनी व्यवस्था, और जो आर्मियों के लिए वो लेके आए भाई आपके अलाउद्दीन खिलजी, ताकि आर्मी को हर एक वो बेसिक नीड मिले, ताकि वो सेना के अंदर अच्छे से पार्टिसिपेट करे और एक्सपेंशन करना शुरू करे। इसके साथ साथ अलाउद्दीन खिलजी इस पूरे मार्केट को रेगुलेट करने के लिए जिस चीज पे बहुत ज्यादा भरोसा करते थे बेटा, वो होते थे जासूसी व्यवस्था, सीक्रेट स्पाइस। अलाउद्दीन इस बात को मानते थे कि कोई सी व्यवस्था अच्छी हो अगर मेरे पास, लेकिन वो व्यवस्था तभी काम करेगी अगर मैं उस व्यवस्था को सही तरीके से इंप्लीमेंट करवा दूं। सो ये क्या करते थे, हर एक मंडी का एक हेड रखते थे बेटा, हर एक मंडी का एक हेड रखते थे, और हर एक मंडी का जो हेड होता था उसके ऊपर एक सीक्रेट जासूस छोड़ देते थे कि जब भी कोई गलती करेगा तो वो जासूस डायरेक्टली जाके सुल्तान से खबर पहुंचा देगा and Sultan can take the action. तो इसका मतलब अपने मार्केट के मतलब मिलिट्री के साथ साथ अलाउद्दीन खिलजी ने अपने मार्केट रिफॉर्म से बहुत ज्यादा ध्यान दिया। इन सब के बाद बेटा इन्होंने एक सेपरेट डिपार्टमेंट बना दिया बेटा, एक सेपरेट दीवाने रियासत, ठीक है, जिसके जो हेड होते थे वो होते थे नाइब रियासत, जो मार्केट डिपार्ट मार्केट को पूरी तरीके से रेगुलेट करता था। मतलब पूरी मार्केट को मेंटेन करने के लिए हर मार्केट के अंदर सुप्रीम टेंडेंट होते थे और हर सुप्रीम टेंडेंट पे एक जासूस होता था, और पूरे मार्केट को रेगुलेट करने के लिए दीवान रियासत, और उसके बाद उसका जो हेड होता था बेटा that is नाइब रियासत, जो हर एक मर्चेंट को देखता था। अब इस पूरे।